स्वागत है बच्चों Giri Tutorials Champs के चैनल पे, जहां आज हम पढ़ने जा रहे हैं standard fourth EVS part one eighth chapter the value of food, जहां पे आप अ, क्या देखने वाले हो, फूड आपके, अ, फूड आपके यहाँ तक आता कैसे है, उसकी जर्नी क्या होती है, और यहाँ पे आप भाकरी का क्या स्टोरी भी देखोगे। तो हम क्या करते हैं, इस लेसन को स्टार्ट करते हैं। पहले यहाँ पे बोला गया food should not get wasted, यानी कि खाना जो है वो, अ, खरा, अ, फेंका हुआ, फेंका नहीं जाना चाहिए। Arjun and Varsha are brother and sister. They love to eat hot bajra bhakris with butter. यानी कि अर्जुन और वर्षा जो है वो क्या है, वो भाई बहन है और उन्हें जो भाकरी होती है वो गर्म और बटर के साथ खाना पसंद है। Mother makes a number of other dishes for them to eat with bhakris. They like those too. और उनकी जो मम्मी है वो भाकरी के साथ और भी जो खाने होते हैं वो बनाती है और उन्हें ये वो भी चीज़ें पसंद रहती है। Often when serving Varsha and Arjun a meal, mother says take only as much as you want. Food should not get wasted. One day Arjun asked her, Mother, why do you tell this to us every day? Mother answered, Why should we waste any good thing? Besides, we must give a thought to how we get the food we eat. Let me tell you the story of a bhakri. यानी कि जब एक दिन उनकी मम्मी वर्षा और अर्जुन को खाना दे रही थी तब, अ, तब वो क्या बोलते हैं, तुम्हें जितना खाना है तुम उतना ही लो और जो खाना है वो क्योंकि फे-, उसे फेंकना नहीं है। तो अर्जुन उससे क्या पूछते हैं कि मम्मी जब भी आप हमें खाना देती हो तो आप हमसे रोज़ यही क्यों बोलती हो कि जो खाना है वो वेस्ट नहीं होना चाहिए। तो उनकी मम्मी बोलती है कि हम ऐसी कोई भी अच्छी चीज़ है उसे हम क्यों वेस्ट करें, उसके जगह हमें ये सोचना चाहिए कि ये जो खाना है वो हम, हम तक आया कैसे। एंड then वो क्या बोलती है कि चलो मैं तुम्हें एक स्टोरी बताती हूँ, और वो स्टोरी यानी कि कहानी किसकी बताती है, तो वो भाकरी की कहानी बनाती है, क्योंकि उन्हें भाकरी खाना बहुत ज़्यादा पसंद था तो वो उन्हीं की स्टोरीज बताती है। The story of a bhakri. You know, Dada, my father is a farmer and you know that schools have a summer vacations. यानी कि अब उनकी मम्मी उनसे पूछ रही है कि तुम जान, तुम जानते हो जो तुम्हारे दादा है यानी कि मेरे, अ, फादर है वो क्या है, वो फार्मर है, और वो, अ, वो क्या बोल रही हैं कि जो स्कूल्स होते हैं स्कूल्स में समर वेकेशंस होते हैं। When I was small we often went to my father's field riding on his tractor. That will be the time for reading the ready, uh, reading the field. यानी कि जब वो छोटी थी तो वो क्या करती थी, वो अपने, अ, पापा के साथ कहाँ पे जाती थी, फार्म्स में जाती थी, और तभी का टाइम क्या होता था, अ, जो खेत होता था उसे तैयार करने के लिए, ताकि उसमें क्या लगा सके, जो सीड्स है, सीड्स लगा, अ, लगाने के लिए उसे तैयार किया जाता था। Father will attach different implements to the tractor to carry out various farming task. First he will plough the fields and then crush the lumps of soil. Finally he would level the field to make it ready for sowing. और जो फील्ड था यानी कि खेत, खेत को तैयार करने के लिए वो क्या करते थे, ट्रैक्टर में अलग-अलग इक्विपमेंट जो होते थे फार्मिंग के वो लगाते थे, और फिर वो क्या करते थे, जो भी फार्मिंग के टास्क होते थे उन्हें कंप्लीट करते थे।
पहले वो क्या करते थे, पहले वो खेत को खोदते थे, फिर जो मट्टी के लम्प्स बन जाते थे, यानी कि अगर मट्टी इकट्ठे हो जाती थी तो उसे तोड़ते थे और फाइनली वो क्या कर देते थे, जब ग्राउंड एक लेवल पे आ जाता था तो वो क्या, जब एक लेवल पे आ जाता था तो उन्हें समझ जाता था कि अब क्या ये यहाँ पे हम बीए डाल सकते हैं और जो प्लांट है वो अब जो क्रॉप्स है वो उगा, उगाने के लिए तैयार है। The pre monsoon showers would make the hot soil humid. That was the time father would sow bajra. और मानसून, जो मानसून के मानसून के पहले जो थोड़ी बहुत बारिश होती है उसके मदद से क्या होता था, जो हॉट सॉइल, जो सॉइल्स होते थे वो ह्यूमिड हो जाता था, यानी कि सॉइल के अंदर थोड़ा सा मॉइस्चर आ जाता था और उसी के बाद उन्हें पता चल जाता था कि ये अब टाइम है, अब हमें क्या कर, करना चाहिए, इसमें बाजरे के जो सीड्स होते हैं वो डाल देने चाहिए। तो यहाँ पे पहले क्या हुआ, पहले जो फार्मर्स होते हैं, फार्मर्स पहले क्या करते हैं, वो फील्ड को पहले वो सही करते हैं, यानी कि पहले उसे क्या करा किया जाता है, ट्रैक्टर की मदद से खोदा जाता है, देन जो लम्प्स बनते हैं उन्हें क्रश किया जाता है और फाइनली फील्ड क्या हो जाती है, जब एक लेवल पे आ जाती है तो क्या किया जाता है, उसमें सीड्स लगा दिए जाते हैं। Within some days the bajra seeds sprout and the seedlings are seen above the ground. Along with the bajra, weeds also flourish. अब क्या यहाँ पे बताया जा रहा है कि जैसे कुछ दिन हो जाते हैं सीड्स लगाने के बाद, तो जो सीडलिंग्स होते हैं वो क्या होते हैं, उसमें से एक स्प्राउट आ जाता है, यानी कि अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आपको पता चलेगा कि सीड सीड के ऊपर से छोटा सा जो प्लांट लीफ आते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, स्प्राउट बोलते हैं। और जो सीडलिंग्स होते थे वो फाइनली अब हमें ग्राउंड के ऊपर दिखने लगते थे। और अलोंग विद बाजरा, बाजरा के साथ ही साथ जो वीड, जो वीड यानी कि जो घास काम के नहीं होते वो भी आ जाते थे। और फाइ और जो वो घास होते थे यानी कि जो वीड्स होते थे उन्हें रिमूव, उन्हें हटाना भी पड़ता था। तो क्या किया जाता है, जब वो वीड्स आ जाते हैं तो उन्हें हटाने के लिए जो इनके पापा होते थे वो क्या करते थे, वो लेबर्स को रखते थे, यानी कि कुछ लोगों को काम पर रखते थे और उन लेबर्स को क्या करना पड़ता था, पे करना पड़ता था, यानी कि but they have to be removed, my father would employ labours to do that, the labourers have to be paid. यानी कि जो भी लेबर्स को वहाँ पे रखा जाता था वीड्स को उखाड़ने के लिए, उन्हें क्या करना पड़ता था, उन्हें पैसे देने पड़ते थे। Rain water is enough for bajra to grow vigorously, यानी कि रेन वाटर जो होता है वो बारिश का पानी बाजरा के लिए इनफ होता है, बहुत होता है उसे उगाने के लिए। After a while ears of bajra appear on every stalk. और जैसे ही कुछ दिन, थोड़े दिन हो जाते तब क्या होते हैं, ईयर्स ऑफ बाजरा, या बाजरा हर एक स्टॉक, हर एक डंडी पे क्या आ जाता है। अब ये ears of stalk, ears of bajra क्या होता है, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आपको समझेगा ये क्या है, इसे हम क्या बोलते हैं, ईयर्स ऑफ बाजरा बोलते हैं। The grain forms and the ears grow fuller. As the grains grow, birds come in flock to eat the tender grains. अब जैसे ही जैसे ग्रेन्स इस ईयर ऑफ बाजरा में बढ़ते जाते हैं तो जो चिड़िया होती है वो क्या होती है, उन्हें खाने को आती है। अब उन चिड़िया को भी भगाना पड़ता है।
Then scarecrows have to be set up and slingshot used to frighten the birds away. और इन जो चिड़िया इन्हें ना खाए ग्रेन्स को, तो इन, इसके लिए क्या करना पड़ता है, उन्हें स्केयरक्रोज लगाने पड़ते हैं और स्लिंग शॉट्स का यूज़ करना पड़ता है उन्हें यहाँ से भगाने के लिए या डराने के लिए। When the ears of corn are full, it is the harvest time. That is, all the ears of bajra must be cut and gathered. Then follows threshing and winnowing. That is how we get the grain from the ears of bajra. अब ears of bajra तो आ गया, अब उसे बर्ड से भी बचा लिया। अब बाद में क्या करना है, जब फार्मर्स को पता चल जाता है कि अब जो कॉर्न है वो फाइनली हो चुके हैं, ईयर्स ऑफ बाजरा में जो बाजरे हैं वो अच्छे से पक चु-, अच्छे से ग्रो हो चुके हैं, तो क्या करना पड़ता है, इन्हें हार्वेस्ट करना पड़ता है, यानी कि इन्हें काटा जाता है। और फिर क्या कर, फिर हम क्या करते हैं, फिर उसको थ्रेशिंग करते हैं, विनोइंग करते हैं। अब थ्रेशिंग और विनोइंग क्या होता है वो आगे के आगे जब स्टेप्स आएंगे तो वहाँ पे हम देखने वाले हैं। और इसी के तरह हमें ग्रेन्स मिलते हैं बाजरा के, जो कहाँ से मिलते हैं हमें, ईयर्स ऑफ बाजरा से मिलते हैं। Then next है यहाँ पे Varsha said I understood cutting and gathering but what is threshing and winnowing. So mother said all right, do what, uh, do what I tell you and you will see, we will continue with the story later. अब वर्षा बोलती है कि मुझे चलो काटना, उन्हें एक साथ गैदर करना ये तो समझ गया, बट अब ये थ्रेशिंग और विनोइंग क्या होता है। तो उनकी मम्मी क्या बोलते हैं, ठीक है चलो मैं तुम्हें ये भी बता दूंगी, लेकिन पहले जो मैं बोल रही हूँ उसे फॉलो करो तुम्हें पता चलेगा और हम क्या है इस स्टोरी को कंटिन्यू करेंगे। अब यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे आपको पता चल रहा है कि इनकी हार्वेस्टिंग की जा रही है, यानी कि इन्हें काटा जा रहा है, काट के साथ में रखा जा रहा है किसे, तो आपके बाजरे को। देन नेक्स्ट है ट्राई दिस। अब यहाँ पे आपको क्या एक एक्टिविटी दी गई है जिसे आपको क्या करना है, करना है। तो पहले आपको बोला गया है take half a basket full of dried groundnut pods, divide them into two portion. अब आपको क्या करना है, ड्राई ग्राउंडनट पॉड्स को लेना है, यानी कि जो सिंगदाने होते हैं वो लेना है, और आपको क्या करना है, उन्हें दो पोर्शन में डिवाइड कर देना है। अब आपको क्या करना है, जो पहला पोर्शन है उसको शेल करना है, यानी कि उसे हाथों से खोल, खोल कर उसमें से सिंगदाने निकालने, और दूसरे पोर्शन में क्या करना है वो आगे के स्टेप में दिया गया है। फर्स्ट पोर्शन में आपसे पूछा गया है how long did this take you, यानी कि उसे हाथों से तोड़कर निकालने में आपको कितना टाइम लगा। देन नेक्स्ट स्टेप है now put the other portion in a cloth bag and tie its mouth, pound the bag lightly with a stone और beat it with a stick. अब जो सेकंड पोर्शन था उसे आपको क्या करना है, उसे आपको एक कपड़े में डालना है, फिर उसके मुंह को बंद करना है, और आपको क्या करना है, या तो उस बैग को एक स्टोन पे आपको धीरे से पटकना है या तो क्या करना है, एक लकड़ी लेनी है और लकड़ी से उसे मारने का है, बट धीरे से। Now take the ground nuts out in a tray and tell me what did you, what do you see. अब आपको क्या करना है, ग्राउंड नट्स को अब आपको ट्रे में लेना है, जो आपने क्लोथ में बांधकर जिस ग्राउंड नट को आपने मारा था, अब उसको क्या करना है, उसे निकालना है, ट्रे में डालना है। और आप, अब आपसे पूछा गया है व्हाट डू यू सी, यानी कि तुमने क्या देखा। और ये जितने भी एक्सपेरिमेंट है ये वर्षा और अर्जुन ने भी किए, तो उनका क्या रिजल्ट आया वो यहाँ पर हम देखते हैं। Arjun, many of the pods have burst out and the nuts have come out. अब अर्जुन ने जब उस, उसे ट्रे में डाला तो उसे क्या पता चला, जो पॉड्स थे वो क्या हो चुके थे, वो खुल चुके थे और जो भी उसके अंदर ग्राउंड नट्स थे वो क्या हो चुके थे, वो बाहर आ चुके थे। देन मदर, देन उनकी मदर बोलती है this can be called threshing out of the, uh, threshing of the pods. Now hold the tray in both of your hands, toss its content quickly and lightly in the air. Tell me what happens. अब उनकी मम्मी क्या बोलती है, यही जो आपने ग्राउंड नट्स को अ, कपड़े में डाल के जो आपने उसे पीटा, उसी को हम क्या बोलते हैं, उसे हम थ्रेशिंग बोलते हैं। और अब आप, अब वो क्या करने बोलती हैं कि जो ट्रे है, ट्रे दोनों हाथ में आपको उठाना है और फिर आपको क्या करना है, उसे टॉस करना है हवा में जल्दी से और लाइटली यानी कि हल्के से उसे क्या करना है, एयर में टॉस यानी कि उड़ाना है और फिर आपको बताना है कि क्या होता है। देन वर्षा बोलती है when I toss the tray the empty shell fall off and the nuts are left behind, but why does that happen. और जैसे ही वर्षा ने उसे टॉस किया तो वो क्या देखती है, जो एम्प्टी शेल्स यानी कि जो इसके बाहर के शेल्स होते हैं वो नीचे गिर जाते हैं और जो ग्राउंड नट्स होते हैं वो वहीं पर रह जाते हैं। अब ऐसा क्यों होता है? तो उनकी मदर बोलती है the shells are, the shells are light so they get blown by the air and fall off. जो शेल्स होते हैं वो कैसे होते हैं, वो हल्के होते हैं और हवा की मदद से वो क्या हो जाते हैं, वो, अ, उड़कर नीचे गिर जाते हैं। The nuts are heavier and are left behind while winnowing too the draught of air is used to separate the grain from the chaff. यानी कि जो, जो शेल्स होते हैं वो लाइट होते हैं तो हवा के मदद से वो क्या होते हैं, वो उड़कर नीचे गिर जाते हैं। वैसे ही इस, इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, इसे हम विनोइंग बोलते हैं। और विनोइंग करते टाइम जो हवा होती है, हवा का यूज़ किया जाता है और हवा की मदद से जो शेफ होता है, शेफ यानी कि क्या, जो भी, अ, जो भी ये ऊपर के जो शेल्स होते हैं, शेल्स निकलते हैं, वो सारी चीज़ें क्या हो जाती है, वो सेपरेट हो जाती है और ग्रेन हमारे सेपरेट हो जाते हैं। तो ये आपका प्रोसेस हो गया थ्रेशिंग और, अ, विनोइंग का। थ्रेशिंग क्या होता है, अगर आप किसी भी ग्रेन को किसी स्टिक से मार कर अलग कर रहे हो वो होता है थ्रेशिंग। एंड देन उसके शेल्स को अलग करने के लिए आप कौन, क्या यूज़ करते हो, तो वो होता है आपका विनोइंग।
Then next, now let's go on with the story. Dada uses a machine for threshing and winnowing. अब उनकी मम्मी क्या बोलती है, अब जब तुम्हें थ्रेशिंग और विनोइंग का मतलब पता चल चुका है तो अब हम क्या करते हैं, अब हम हमारी स्टोरी को कंटिन्यू करते हैं। और कंटिन्यू करते हुए क्या बताती है कि ये थ्रेशिंग और विनोइंग करने के लिए उनके जो दादा है वो क्या यूज़ करते थे, वो एक मशीन का यूज़ करते थे। In the machine threshing and winnowing are done at the same time. The harvested ears are put into the machine, then grain gets separated and falls into a bag tied to the machine. The chaff and other rubbish gets blown off. अब मशीन के मदद से ये जो काम होता था ये बहुत ही ज़्यादा जल्दी हो जाता था और मशीन के हेल्प से विनोइंग और थ्रेशिंग जो था वो दोनों साथ में हो जाता था। बट अगर आप खुद से कर रहे हो विदाउट, अगर आप मशीन का यूज़ करके नहीं कर रहे हो तो पहले आपको थ्रेशिंग करना पड़ता था और थ्रेशिंग करने के बाद विनोइंग होता था। बट मशीन में ये दोनों काम एक ही साथ हो जाता है और जो भी हार्वेस्टेड ईयर्स रहते हैं पहले उन्हें मशीन में डालना पड़ता है और फिर क्या होता है, जो भी बाजरा, जो भी ग्रेन्स निकलते हैं वो एक वहाँ पे बैग टाई किया रहेगा वो वहाँ पे गिर जाएंगे और जो भी शेफ रहेगा और दूसरा कचरा रहेगा वो क्या हो जाएगा, वो बाहर बाहर की दूसरी तरफ गिर जाता है। When there were no machines, bullocks were made to help with the threshing. For winnowing, a person stands a little higher up and slowly allows the threshed grain to fall off to the ground. अब जब मशीन्स नहीं थी तब क्या किसका यूज़ किया जाता था, तब बुलॉक्स का यूज़ किया जाता था और उनकी मदद से थ्रेशिंग होती थी। और विनोइंग करने के लिए एक आदमी होता था, वो क्या करता था, वो थोड़ा ऊंचा खड़ा हो जाता था और धीरे धीरे थ्रेश ग्रेन को गिराता था, जिसके मदद से क्या होता था, हवे के मदद से जो शेफ रहता था वो उड़, वो थोड़े दूर उड़ता था और जो ग्रेन्स होते थे वो ज़मीन पर गिर जाते थे। The chaff is carried away by the draught and the grain falls down in a in a heap. The machine helps to fish, uh, finish the work quickly, but labor and expense have to be put in in any case. अब यहाँ पे क्या बोला है कि हवे के मदद से जो भी शेफ होता था वो तो वो अलग-अलग तो हो जाते थे, बट मशीन जो मशीन क्या करती है, इस काम को इजी बना देती है और जल्दी कर देती है। बट मशीन के साथ साथ इसमें लेबर लेबर और एक्सपेंस भी बहुत ही ज़्यादा लगता है और जब हमें चाहिए तो हमें ये वहाँ पे डालना भी पड़ेगा। Then next है do you know. तो यहाँ पे आपको बोला गया if a machine is not available the bullocks do the threshing, a round space is cleared in a field and the threshing floor is prepared. यानी कि जब मशीन्स नहीं होते थे तब बुलॉक्स का यूज होता था और फिर क्या किया जाता था, फील्ड में ही एक जगह को साफ किया जाता था और वहाँ पे थ्रेशिंग के लिए फुल फ्लोर को प्रिपेयर किया जाता था। यानी कि अगर आप इमेज को भी देखोगे तो आपको समझेगा एक पेड़ है और पेड़ के यहाँ पे क्या आपके ग्रेन्स रखे हुए और उसके ऊपर क्या कर रहे हैं, जो बुलॉक है वो चल रहा है। A post is erected at its center and a bullock is tied to it. The bullock walks in the circle around the post. The harvested ears are separated in the round space so that they get trampled upon by the bullock. If the crop is large in quantity, a bigger place is prepared and more bullocks are used together.
Threshing may go on for several days for the bullocks too. This is a heavy work. अब यहाँ पे आपको थ्रेशिंग का जो पहले के टाइम पे जो प्रोसेस था वो बताया गया, यानी कि पहले क्या करते थे वो लोग एक फ्लोर बना देते थे और उस पर क्या बुलक को चलाते थे, जिससे क्या होता था आपका शेफ और ग्रेन दोनों अलग-अलग हो जाते थे। और ये जो काम है बहुत दिन तक चलता था और बुलक के लिए भी ये क्या था, बहुत ही ज़्यादा हैवी काम था। और जब आपका ग्रेन ज़्यादा होते थे, हार्वेस्टेड ईयर ज़्यादा होते थे, तब एक साथ ज़्यादा बुलक्स का यूज़ किया जाता था। Then next यहाँ पे the grain obtained after winnowing is filled in sacks. Uh, proper care is taken to make sure that it will not be attacked by insect or any or, uh, other pests such as mice and rat. अब थ्रेशिंग भी हो गई एंड विनोइंग भी हो गया। अब इसके बाद क्या होता है, जब ग्रेन्स अलग-अलग हो जाते हैं तो उन्हें किस में भरा जाता था, सैक्स में, यानी कि जो भी गोनी होती थी उसमें भरा जाता था। और उसके बाद एक प्रॉपर केयर लिया जाता है कि वो कोई भी इंसेक्ट उस पर क्या करे, अटैक नहीं करे, और या माइस और रेट क्या करे, उसे खराब ना करे। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपको पता चल रहा है वो क्या कर रहे हैं, वो जो सैक है उसे क्या कर रहे हैं, उसे सिल रहे हैं। देन नेक्स्ट है after putting aside some grain for the family, the remaining sacks are sent to the marketplace to be sold. और जो भी, अ, सैक्स, अ, जो एक्स्ट्रा सैक्स होते थे उन्हें वो अपने घर के लिए रखते थे, और जब घर के लिए रखकर हो जाता था तो वो एक्स्ट्रा क्या करते थे, मार्केट में बेचने के लिए छोड़, अ, में, बेचने के लिए लेकर जाते थे। When the traders there buy the grain, the farmer gets money for the crop that he has grown. और जब ट्रेडर्स जो, अ, जो उसे, उसे खरीदते फार्मर से, तो वो क्या करते, वो फार्मर को पैसे देते उस क्रॉप के जो उन्होंने उगाए हुए थे। देन अर्जुन यहाँ पे पूछता है but, uh, but the bhakri is not ready yet. अब अर्जुन क्या पूछ रहा है कि आप भाकरी की स्टोरी बता रही थी बट भाकरी तो अभी तक बनी नहीं है। देन मदर क्या बोलती है, no of course not, and the story is not finished either, listen. वो क्या बोलती है कि हाँ मुझे पता है कि भाकरी अभी तक नहीं बनी है और जो स्टोरी है वो भी अभी तक ख़त्म नहीं हुई है, तो तुम क्या करो इसे सुनो। देन नेक्स्ट है यहाँ पे the grain that the traders buy is, uh, sold, uh, is sold all over the country. It is transported by means of trucks or good trains. अब जो भी ट्रेडर्स बाय करते थे वो क्या करते थे, वो हर एक कंट्री, uh, हर अलग-अलग कंट्री या स्टेट्स हो गए वहाँ पे क्या करते हैं उसे बेचते हैं। इट, uh, और उसे ट्रांसपोर्ट कैसे किया जाता है, तो या तो वो ट्रक्स में जाती है या तो गुड्स ट्रेन जो होती है उसमें जाती है। देन नेक्स्ट है it is the turn of porters and truck drivers to put in their labour transport cost a lot to. अब ये, अब ये किसकी जिम्मेदारी हो गई, तो ये आपके ट्रक ड्राइवर्स की हो गई और जो भी ट्रेडर्स है, अ, पोर्टर्स है उनकी जिम्मेदारी हो गई कि इसे कहाँ जहाँ पे भेजना है वहाँ पे ये चले जाए। और इसके लिए भी बहुत ज़्यादा पैसे जो पैसे पैसों का यूज़ होता है और ये भी बहुत ज़्यादा कॉस्ट करते हैं। Now the sacks of grain reach the provision store, people buy the grain from them. They sort out any stones or rubbish to clean the grain. They get it milled into flour. Then while cooking, the flour is kneaded into lumps. यानी कि अब क्या होता है, जब वो स्टोर्स में आ जाते हैं, जो किराने का दुकान हो गया या कोई जिस दुकान पे वो रहते वहाँ पे जाते तो लोग क्या करते हैं, उन्हें खरीदते और ख़रीदने के बाद क्या किया जाता है, पहले उसे साफ़ किया जाता है कि कहीं उसमें पत्थर तो नहीं है या छोटे छोटे जो भी पत्थर हो गए उन्हें अलग किया जाता है और अलग करने के बाद उसे पीसने को दिया जाता है। और जब वो आटा बन के आता है फिर क्या किया जाता है, जब घर पर खाना बनता है तो उसे पहले नीड किया जाता है लंप में, एंड then फिर क्या होता है उसी लंप को हम क्या करते हैं भाकरी में भाकरी में बनाते हैं और फिर उसे क्या करते हैं रोस्ट करते हैं, यानी कि उसे पकाते हैं। Then next day we spend on fuel too, and thus at the end all of this the bhakri appears in Varsha's and Arjun's plate. Now would it be right to waste food that we get through the efforts, uh, efforts of so many people? अब उनकी मम्मी क्या बोलती है, फाइनली इतने सारे काम के बाद, यानी कि पहले पहले क्या होता था, पहले आपका फील्ड तैयार होता है, फील्ड तैयार होने के बाद जब प्री मानसून मानसून के शावर्स होते हैं, देन क्या होता है उसमें सी, सीड्स को ग्रो किया जाता है। सीड्स को ग्रो करने के बाद सी तो पहले भाकरी को बनाने के लिए क्या किया जाता था, आपका फील्ड रेडी किया जाता था। फिर प्री मानसून शावर के बाद क्या किया जाता है, उसमें आपके सीड्स लगाए जाते हैं, फिर सीडलिंग्स हमें दिखाई देती है, फिर धीरे धीरे जो वीड्स आते हैं उसमें वीड्स को साफ किया जाता है। और इसके बाद कहीं जो आपके ईयर्स ऑफ बाजरा, यानी कि बाजरे की कानी, जो बाजरे का जो दिखाया था वो तैयार होता है। और जब वो पूरी तरीके से हार्वेस्ट करने के लिए रेडी हो जाता है तब क्या करते हैं फार्मर्स उन्हें काटते हैं, जिसमें उन्हें क्या करना पड़ता है, लेबर्स को लाना पड़ता है। और बट ऑफ कोर्स जो लेबर्स होते हैं वो फ्री में तो काम नहीं करते, उन्हें क्या देना पड़ता है, उन्हें पैसे देना पड़ता है। और जब वो हार्वेस्ट हो जाते हैं देन फिर क्या होता है, थ्रेशिंग होता है, विनोइंग होता है, जिसमें आपके मशीन का काम होता है। मशीन भी बस मशीन भी आपका क्या लेती है, एक्सपेंस लेती है। देन नेक्स्ट क्या होता है, उसे बेचने के लिए दिया जाता है, फिर वो वहाँ से क्या होता है, वो एक्सपोर्ट होते जाता है। और फिर फाइनली आप कहीं जाके आपको जो बाजरा होता है वो आपके किराने दुकान पे मिलता है, फिर उसे साफ़ किया जाता है, फिर उसे पीसने के लिए दिया जाता है और ऐसे करके आपका आटा तैयार होता है। और फाइनली आपके घर पे खाना बनाते टाइम उन्हें क्या किया जाता है, उसे नीड किया जाता है, सान आटे को साना जाता है और फिर उसे भाकरी का शेप देके उसे पकाया जाता है। और इसी तरीके से जो बाजरा बाजरे की भाकरी होती है वो अर्जुन और वर्षा के प्लेट्स में आती है। और उनकी मम्मी क्या बोलती है, कि हम इतने सारे लोगों की मेहनत को वेस्ट करने का क्यों सोचें। तो इसके लिए जितना जितना हमें खाना है उतना ही खाना क्या हमें लेना चाहिए। और यहाँ से हमें क्या पता चलता है कि एक फूड की वैल्यू कितनी ज़्यादा होती है। तो इसी के लिए आपको क्या बोला गया है कि आप जब खाना खा रहे हो तो आपको उतना ही खाना लेना है जितने आपको खाना है। ऐसा नहीं कि आपको थोड़ा सा खाना है तो आप ज़्यादा सा ज़्यादा ले लो, जितना खाना है उतना ही क्या फूड आपको यहाँ पे लेना है। देन नेक्स्ट है यहाँ पे डू you know. Again यहाँ पे आपको बोला गया है singadas and makhanas are some special foods that are not very common. यानी कि जो सिंगाड़ास होते हैं इसे क्या बोलते हैं हम, सिंगाड़ास बोलते हैं। और यहाँ पे जो आप देख रहे हो इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम मखाना बोलते हैं। और ये जो रहते हैं ये जल्दी ईजिली अवेलेबल नहीं रहते। अब ऐसा क्यों है? They are obtain from fresh water plant, much work has to be done, collect, clean, dry, store and transport them. अब ये फ्रूट हमें भले दिख रहे होंगे कि हाँ कहीं से मिल जाते होंगे, बट एक्चुअल में ये कहाँ से मिलते हैं, तो ये आपके फ्रेश वाटर में मिलते हैं। तो अब इन्हें क्या करना पड़ता है, पहले इन्हें निकालना पड़ता है, फिर इन्हें ड्राई करो, ड्राई करने के बाद इसे स्टोर करो, देन स्टोर में भेजो। तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, बहुत ज़्यादा वर्क लगता है, जिसके वजह से क्या होता है ये कुछ ज़्यादा स्पेशल होते हैं और ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा कॉमन नहीं दिखते। तो ये हो गया आपके सिंगाड़ास और मखानास के बारे में। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये किसका पेड़ है, तो ये आपके सिंगाड़ास का यहाँ पे प्लांट देख रहे हो आप। और ये जो है ये आपके आ, किसका पेड़ है, तो ये आपके मखाना मखाने का पेड़ है, पेड़ नहीं प्लांट। देन नेक्स्ट क्या है, अदर फूड सब। अब यहाँ पे आपने सिर्फ बाजरे के बारे में देखा, अब अदर फूड सब क्या उनको भी इतना ही टाइम लगता है, क्या उनके पीछे भी इतना ही वर्क और इतना ही लेबर कॉस्ट लगता है? तो हाँ, बाकी के भी जो फूड सब होते हैं उन्हें भी इतना ही केयर और इतने ही एक्सपेंसेस लगते हैं। तो यहाँ पे आपको बोला गया है we get fish from water, fisherman work hard to catch them, there are people who gather and sell fruits like amla, jamun, karvanda, bor which grow in forest. अब जो फिश फिश हमें वाटर से मिलती है, तो ऐसा नहीं है जो फिश अगर कोई खाता होगा तो फिश आई वो वाटर से उनकी थाली में गिर गई और वो लोग खा लिए, ऐसा नहीं होता। जो फिशरमैन होता है यानी कि मछली पकड़ने वाला, वो मछली को पकड़ता है, पकड़ के उसे मार्केट में बेचता है, फिर कोई घर घर का जाता है लेके आता है, उसे बनाता है, तो उसे भी बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता है मछली को पकड़ने के लिए। वो ऐसा नहीं है कि उधर एक कीड़ा डाला मछली मछली आ गया उसने पकड़ लिया, नहीं, उसके लिए भी क्या लगता है, उसे बहुत ही ज़्यादा काम लगता है। फिर जो पीपल होते हैं जो बाहर थोड़े थोड़े हम देखते हैं वो क्या बेचते हैं, वो करवंदस बेचते हैं, आंवला, बोर हो गया, वो सारी चीज़ें बेचते हैं। तो उन्हें भी ये सारी चीज़ें लाने में क्या बहुत ज़्यादा काम लगता है। Then next is some people have vegetable farms while some people have orchards for growing fruits crop. Some people keep poultry, uh, poultry, some uh, some rare animals for milk and meat. अब लोग क्या करते हैं, कुछ लोगों के पास वेजिटेबल वेजिटेबल के फार्म्स होते हैं, कुछ लोग ऑर्चर्ड्स बनाते हैं किस लिए, तो आपके फ्रूट्स ग्रो करने के लिए। और कुछ लोग क्या करते हैं, वो लोग पोल्ट्री खोलते हैं, कुछ लोग क्या करते हैं वो एनिमल्स को रखते हैं किस लिए, तो आपके मिल्क के लिए, मीट के लिए। तो ये सारी चीज़ों के लिए हार्डवर्क लगते हैं। All these people put in a lot of hard work in their own occupations. We get a great variety of foodstuff as a result of their effort. The effort and labor of many other people are also required for storing, transporting and marketing them as well as preparing the various dishes we eat. All these processes are expensive. Therefore, it is necessary for all of us to take care that food is not wasted. और फाइनली यहाँ पे आपको क्या बोला गया कि इतने सारे काम के बाद, यानी कि एफर्ट्स लेने के बाद, लेबर के एक्सपेंस दे, एक्सपेंसेस देने के बाद, ट्रांसपोर्ट के बाद, जो खाना हमें मिलता है हमें क्या करना चाहिए, उसका ख्याल रखना चाहिए, ना कि उसे वेस्ट करने के बारे में सोचना चाहिए। तो I hope ये लेसन पढ़ने के बाद, ये लेसन समझने के बाद आप जो खाना है उसे वेस्ट करना छोड़ दोगे। अगर करते रहोगे तो, नहीं करते तो बहुत अच्छी बात है। देन नेक्स्ट यहाँ पे क्या बोला गया है, व्हाट वी हैव लर्न, यानी कि इस लेसन में आपने क्या पढ़ा है। पहले तो आपने देखा कि खाना क्यों नहीं वेस्ट करना चाहिए, खाना आता कैसे, उसकी जर्नी क्या है, आपने किसकी स्टोरी देखी, आपने भाकरी की स्टोरी देखी। Then next hard work, hard work के बारे में आपने देखा कि कितना ज़्यादा हार्डवर्क लगता है। तो पहला यहाँ पे क्या है, the food stuff we use for, use come from many different places such as field, lakes, sea and forest. यानी कि जो भी फूड स्टफ, जो भी खाना हम खाते हैं, यूज़ करते हैं, वो बहुत अलग अलग प्लेस से आता है। पहला तो आपका हो गया खेत हो गया, लेक्स हो गए, सी हो गए, फॉरेस्ट हो गए। देन नेक्स्ट है starting for preparing the field till storing the grain in warehouse, many different kinds of task are carried out for growing crops. Harvesting, threshing and winnowing are some of this task. यानी कि, अ, खेत तैयार करने से लेकर उसे स्टोर करने तक बहुत सारे टास्क लगते हैं। और वो टास्क क्या है आपके, हार्वेस्टिंग हो गए, थ्रेशिंग हो गए, विनोइंग हो गए, ऐसे बहुत सारे। देन नेक्स्ट क्या है, after that, after that the crop is transported, sold and prepared for eating, only then do we get the food on our plate. और इन सारी चीज़ों के बाद, ट्रांसपोर्ट के बाद वो खाना हमें मिलता है खाने के लिए, जो क्या करते हैं हम खाते हैं, और कुछ लोग उसे वेस्ट करते हैं। देन नेक्स्ट क्या है, as without growing grain much hard work goes into producing other food stuff too. यानी कि सिर्फ ग्रेन छोड़, सिर्फ ग्रेन ही नहीं, और भी जो फूड स्टफ होते हैं उन्हें भी बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क लगता है क्या करने के लिए, आपका ग्रो करने के लिए। देन नेक्स्ट क्या है, we must all take care to ensure that food is not wasted. अब यहाँ वेस्टेड, अब यहाँ पे क्या आपको बोला गया कि हमें केयर करना चाहिए, हमें इंश्योर करके रखना चाहिए कि खाना जो है वो कहीं वेस्ट तो नहीं हो रहा है। और वेस्ट ना हो इसके लिए आप क्या कर सकते हो, बेस्ट जितना चाहिए उतना ही खाने के लिए लो।
अब आप कहाँ आ गए हो, इस लेसन के एक्सरसाइज पर आ गए हो। तो हम क्या करते हैं, लेसन के एक्सरसाइज को स्टार्ट करते हैं। तो पहला यहाँ पे क्या है, व्हाट्स द सोल्यूशन, यानी कि सोल्यूशन क्या है। तो आपको क्वेश्चन पूछा गया, your friends wants to know where big round amlas come from, यानी कि आपके फ्रेंड्स को जानना है कि आमलास कहाँ से आते हैं। तो आमला कहाँ से आपके आते हैं, आपके north eastern region of India. तो इसका आंसर आप क्या लिखोगे, big round amlas come from north eastern region of India. Then next है बी फाइंड आउट। अब यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है, what is the place called where salt is obtained from sea water, यानी कि उस जगह को क्या बोलते हैं जहाँ से नमक क्या किया जाता है, नमक पाया जाता है। तो उस प्लेस को हम क्या बोलते हैं, the place where salt is obtained from sea water is called as a salt pan. उसे हम क्या बोलते हैं, सॉल्ट पैन बोलते हैं। देन सेकेंड क्या है, potatoes and radish grow underground, which other bulbs and root do we get from the plants. अब पूछा गया है कि पोटैटो और जो आलू हो गया और आपका रेडिश हो गया, वो क्या होते हैं, वो आपके ज़मीन के अंदर उगते हैं। तो अब और ऐसे कैसे बल्ब और रूट है जो हमें दे, देखने को मिलते हैं प्लांट्स में। तो बल्ब किस में मिलते हैं हमें, ओनियन, स्प्रिंग ओनियन और गार्लिक में। और रूट्स किसके रहते हैं आपके, कैरेट हो गया एंड बीट रूट हो गया। तो ये क्या आप आंसर लिख लो। तो यहाँ पे आपको ए और बी का दिया गया है, तो आप क्या कर सकते हो, इसे लिख सकते हो या स्क्रीनशॉट मारकर रख सकते हो। देन नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, third one, what is kanagi, for what purpose do farmers use it. अब यहाँ पे पूछा गया अब ये कनागी क्या होता है, फार्मर्स इसका यूज क्यों करते हैं। तो ये क्या होता है, kanagi is a place where grain is store, it is use by farmer to protect the, to protect the grain from attacks. यहाँ पे आप क्या लिखोगे, protect the grain from attack of insects and pests like mice and rat. In olden days it was made by bamboo sticks. यानी कि कनागी क्या होता है, एक जगह होती है जहाँ पे ग्रेन्स को स्टोर किया जाता है। क्यों स्टोर करते हैं, तो उन्हें प्रोटेक्ट करने के लिए, किससे, इंसेक्ट से और पेस्ट जैसे हो गए आपके चूहे हो गए। देन नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन है आपका, for what does a farmer use an implement called a तिपन, यानी कि फार्मर जो इम्प्लीमेंट यूज करते हैं तिपन, वो क्यों यूज किया जाता है। तो इसका आंसर आप लिखोगे, farmer uses tipan for sowing the seeds in correct depth and distance. वो तिपन का यूज क्यों करते हैं, जो सीड्स को बोते टाइम वो करेक्ट डेप्थ में जा रहा है कि नहीं और डिस्टेंस में है कि नहीं, उसके लिए वो उसका यूज करते हैं। देन फिफ्थ क्वेश्चन है यहाँ पे, which ingredients are required for making a lemon sharbat, from where are this ingredients obtained? यानी कि लेमन शरबत बनाने के लिए कौन से इंग्रेडिएंट्स रखते हो, ये इंग्रेडिएंट्स कहाँ से ऑब्टेन किया जाता है। तो इसका आंसर आप क्या लिखोगे, the ingredients needed are lemon, water, sugar and little salt. तो लेमन आपको ऑब्टेन आपको मिल जाएगा आपके फार्म से, सॉल्ट आपको मिलेगा सॉल्ट पेन से, एंड शुगर आपको कहाँ से मिलता है, शुगर केन से मिलता है, जो कहाँ ग्रो होता है, आपके फील्ड में, यानी कि खेत में ग्रो होता है। तो ये हो गया आपका third, fourth and fifth question.
देन यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है C fill in the blanks, यानी कि यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है when the soil become hot and dash the crop is sown, यानी कि सॉइल जब हॉट हो जाए, हॉट होने के बाद वो और क्या होता है तो क्रॉप को क्रॉप को उगाया जाता है। तो इसका आंसर आप क्या लिखोगे, ह्यूमिड लिखोगे। देन नेक्स्ट है the grain is separated from the ears by a process called threshing. Then next क्या है the light the light shells are blown away by the wind. Then fourth का आंसर आप क्या लिखोगे, some peoples gather dash like करवेंदा फ्रूट्स, इसका आंसर क्या आएगा, फ्रूट्स आएगा। देन नेक्स्ट है machines and vehicles are used for production and transport of food stuff, money is spent on dash to operate them. तो मनी किस पे, हम लोग पैसा किस पे स्पेंड करते थे, तो वो, वो होता था आपका लेबर, लेबर, लेबर पे हम क्या करते थे, मनी को स्पेंड करते थे ताकि वो क्या हो सके, फूड, जो फूड स्टफ है उनका ट्रांसपोर्ट हो पाए। देन नेक्स्ट है यहाँ पे आंसर इन ब्रीफ। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है आपका how is field prepared for sowing, यानी कि फील्ड को प्रिपेयर कैसे किया जाता है जो सीड्स होते हैं उन्हें उगा बोने के लिए। तो इसका आंसर आप क्या लिखोगे, summer is the time for readyfying the field, यानी कि समर क्या समर जो समर सीजन होता है वो क्या टाइम होता है फील्ड को तैयार करने का। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, डिफरेंट इम्प्लीमेंट्स को डिफरेंट इम्प्लीमेंट्स को अटैच करते हैं ट्रैक्टर के साथ to carry out various farming task. First, the field is plugged and then crush the lumps of soil. Finally, the field is leaved to make it ready for sowing. पहले क्या होता है, पहले ट्रैक्टर का यूज़ किया जाता है उसे प्लग कर खोदने के लिए, और फिर क्या किया जाता है, जो लम्प्स बने रहते हैं उन्हें क्रश किया जाता है, और फिर जो फील्ड जब एक लेवल पे आ जाता है तो उसे छोड़ दिया जाता है सोइंग के लिए। देन सेकेंड क्वेश्चन है यहाँ पे, how is grain transported to all parts of the country, यानी कि ग्रेन को कंट्री के हर एक पार्ट में ट्रांसपोर्ट कैसे किया जाता है। तो उसके लिए इसका आंसर आप क्या लिखोगे, the grains that traders buy is sold is sold all over the country, it is transported by means of trucks और गुड ट्रेन्स, यानी कि जो ग्रेन्स ट्रेडर्स बाय करते हैं वो कंट्री के ऑल ओवर कंट्री बेचा जाता है। तो उसे ट्रांसपोर्ट करने के लिए क्या यूज़ किया जाता है, तो पहला हो गया आपका ट्रक और goods train. It is turn of porters and truck drivers to put in their labour. और इन्हें ट्रांसपोर्ट करने के लिए अब ये किसका टर्न होता है, तो वो पोर्टर्स और ट्रक ड्राइवर्स का ट्रक ड्राइवर्स का काम होता है कि वो अपना क्या लेबर लगाए और क्या करे, उसे ट्रांसपोर्ट करे। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, why should we not waste food, यानी कि यहाँ पे आपको पूछा गया कि हमें खाना क्यों नहीं वेस्ट करना चाहिए। तो यहाँ पे हमें बोला गया all the people put in lot of hard work in their own occupation, we get a variety of food stuff as as a result of their efforts, यानी कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, वो हार्ड वर्क, वो बहुत ज़्यादा काम करते हैं उनके हर एक ऑक्यूपेशन में, यानी कि अगर वो लोग अगर पोल्ट्री है तो वहाँ पे भी उन्हें काम, उन्हें वहाँ पे भी उन्हें काम करना पड़ेगा। देन अगर वो फॉरेस्ट से तोड़ के ला रहे तो भी उन्हें काम करना पड़ेगा। और उनके रिजल्ट, उनके इसी एफर्ट्स के वजह से हमें क्या मिलता है, जो खाना रहता है वो मिलता है। The effort and labour of many people are required for storing, transporting and marketing as well as preparing the various dishes we eat. All this process is very expensive, therefore it is necessary for all of us to take care that food must not be wasted. Wasted यानी कि जो भी स्टोरिंग से लेके ट्रांसपोर्टिंग और मार्केटिंग, ये सारे काम में बहुत ज़्यादा आपका बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क लगता है और एक्सपेंस भी लगता है। और इसी के वजह से हमें ये इंश्योर करना चाहिए कि जो फूड है, जो खाना है, वो वेस्ट नहीं होना चाहिए। देन फोर्थ क्वेश्चन है यहाँ पे, What are the tasks that we carried out to make a bhakri after the grain has been brought into the house? यानी कि अब ग्रेन हमारे घर में तो आ गया, बट ग्रेन आने के बाद हमें भाकरी बनाने के लिए और कौन से टास्क करने पड़ते हैं। तो पहला क्या होता था, पहले हम उसे खरीदते थे स्टोर से, स्टोर से खरीदने के बाद उसे साफ किया जाता है, फिर उसे पीसने के लिए दिया जाता है, और इसके बाद उसे क्या किया जाता है, नीड किया जाता है, फिर उसे भाकरी बना के उसे क्या किया जाता है, रोस्ट किया जाता है। तो इसका आप क्या लिखोगे, the grain that is purchased is sorted out or cleaned from any stones, any rubbish in it. Then it is taken to the miller to, uh, to be grounded into flour. For cooking it, the flour is kneaded into dough. Small lumps of dough are then flattened into bhakri and roasted. This is how it appears on, on our plate. और ये सारे प्रोसेस के बाद वो क्या होते हैं, हमारे प्लेट में फाइनली आ जाते हैं। तो ये हो गया आपका भाकरी का प्रोसेस। देन नेक्स्ट है यहाँ पे मैच द फॉलोइंग। तो ये आपका ए ग्रुप है और यहाँ पे आपका बी ग्रुप है। तो यहाँ पे आपको पूछा गया सॉल्ट। अब सॉल्ट हमें कहाँ से मिलता है, तो सॉल्ट हमें मिलता है सी से। तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, कहाँ पे मैच करेंगे, सी पे। देन नेक्स्ट है शुगर केन। शुगर केन अभी आंसर द क्वेश्चन में भी हमने देखा था, शुगर केन हमें कहाँ से ऑब्टेन होता है, तो वो ऑब्टेन होता है हमारे फील्ड से। देन नेक्स्ट क्या है यहाँ पे, बोर। बोर कहाँ से मिलते थे, तो वो फॉरेस्ट से मिलते थे। एंड नेक्स्ट यहाँ पे क्या है, मखाना। मखाना हमें कहाँ से मिलते थे, फ्रेश वाटर लेक से। तो ये क्या हो गया आपके मैच द फॉलोइंग के आंसर्स हो गए। और इसी के तरह क्या होता है आपका ये लेसन भी खत्म होता है, जहाँ पे आपने क्या देखा, फूड की वैल्यू देखी और उसके साथ ही साथ जो उसमें प्रोसेस क्या होता है और क्या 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 लेबर और हार्डवर्क लगते हैं। आई होप आपको ये वीडियो समझी होगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।